आवाम जनता की सपोर्ट करेंगे।
आज जब हम हम लोगों से पूछते हैं तो लोग एक सवाल खड़ा कर देते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के पास क्या लोकल कैंडिडेट नहीं था, तो इस पर क्या कहेंगे आप कि उन्होंने फिर से वही कैंडिडेट जो है मैदान में लाए?
आ, मैं ये बताता हूँ कि देखो, भारतीय जनता पार्टी के पास कैंडिडेट सच में नहीं है। क्यों नहीं है? उसका कारण ये है कि जो उनके चमचे हैं, जो उनके चेले हैं, जो उनके वर्कर हैं, वो उस लायक हैं ही नहीं। वो सिर्फ और सिर्फ अपना पेट भरने के भरते हैं और बाकी अवाम जनता की उनको कोई भी फिक्र नहीं है कि उनको उनको ये इसीलिए उनके पास कैंडिडेट नहीं है, वजह यही है और कोई वजह नहीं हो सकती। क्योंकि
अगर भारतीय जनता पार्टी ने भी एक लोकल कैंडिडेट को मैदान में लाया होता तो उस पर क्या रद्द अमल रहेगा आपके, कि उस पर क्या कहना है कि फिर कैसा माहौल रहता?
अगर वो भारतीय कैंडिडेट उसके अगर वो भारतीय कैंडिडेट यहाँ Marmat से लाते भी तो भारतीय कैंडिडेट उसके लायक ही नहीं है। क्योंकि क्यों लायक नहीं है? क्योंकि उनको उनको कभी लगा नहीं कि यहाँ का कैंडिडेट भी आगे जाएगा, क्योंकि वो चाहते ही नहीं है कि यहाँ का कोई जीते। वो वो चाहते ही नहीं है कि यहाँ हमारे Marmat Marmat की तरक्की हो, खलैनी की तरक्की हो, तो फिर वो कहाँ जाएंगे, वो लोग कहाँ जाएंगे?
तो आप इस बात के आप जामिन रहेंगे कि आइंदा आने वाले दौर में Marmat जो है जगमगाएगा?
मर बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। Marmat अब Marmat सुधर गया है और अगर कोई ऐसा किसी को लगता है कि अभी भी कोई शक शुबा, वो अपना शक अपने जहन से निकाल दे कि
आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं KEN News 24/7 और मैं हूं आपका मेज़बान DIL BAR IRSHAD। नाजरीन, आप जैसे आप जानते हैं कि इस वक्त डीडीसी इंतखाब का बुखार जो है बिल्कुल शुरू हो चुका है, बगल बज चुका है और आज डीडीसी कैंडिडेट्स जो है अपनी जो प्रचार है वो कर रहे हैं बिल्कुल। और आज हम बात कर रहे हैं जो Marmat से कैंडिडेट हैं उनके साथ जो आज कंपेन जारी है और इस कंपेन के होते हुए कुछ लोगों ने जो है दूसरी पार्टियों को छोड़कर नई पार्टियां जो है इख्तियार की है, मतलब कांग्रेस में वापस शमूलियत इख्तियार की है। हमारे साथ सीधा जुड़ चुके हैं इस वक्त Ranjeet Singh, Ranjeet Singh शायद आपका नाम है, तो जो पहले भारतीय जनता पार्टी से ताल्लुक़ रखते थे लेकिन आज उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन किया। फिलहाल उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या मुद्दे रहे, क्या कारण रहे जिसकी वजह से उन्होंने वो कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। सर, सबसे पहले आपका KEN News में आपका स्वागत है।
आ, मैं रंजीत, आ, मैं भारतीय जन, मैंने पिछली बार 2019 में इलेक्शन लड़ी थी, आ, तो मैंने आ, ये मैंडेट नहीं लिया था कि मैं किसी पार्टी से, मैं पहले किसी पार्टी से नहीं चलता था, मैं कोई कोई भी पार्टी से नहीं चलता था, क्योंकि मैंने पहली बार इलेक्शन लड़ा और मैं BJP की तरफ से लड़ा था, ठीक है। फिर देखा मैंने, ठीक है, मैं अपना एक साल एक साल से ऊपर ऊपर हो गया और आ, मैंने गांव में देखा कि कुछ लोग चंद पैसों के लिए कभी BJP में ज्वाइन करते हैं और कभी एनसी में और कभी पीडीपी में। तो मैं इन लोगों का साथ नहीं दे सकता हूं और ना मैं कभी दूंगा। मुझे एक एक तो ये Marmat के बात करें, Marmat खलैनी की बात करें तो Marmat खलैनी में हम इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं कैंडिडेट की, चलो कांग्रेस हो या BJP, क्योंकि अब तो मैंने ज्वाइन किया है तो मैं मुश्ताक साहब जी की पूरी सपोर्ट करूँगा और कांग्रेस की भी पूरी सपोर्ट करूँगा। तो फ़िलहाल ये है कि देखो कभी आ, कोई कुछ लोग आ, अपना क्या बोलते हैं फ़ोटो लगाते हैं फ़ोटो लगा के अपना आ, मतलब कुछ लोग जो वायरल करते हैं आ, लोगों को जैसे हमारे इधर भी आज जिनकी बात हो रही थी हमारे पंचायत प्रबल की जिनके जिनके शायद में भी फ़ोटो होंगे अपलोड किए होंगे उनने वो चंद पैसों के लिए कुछ लोग करते हैं वो इसलिए मैंने उस पार्टी को छोड़ के कांग्रेस ज्वाइन की। बाकी ऐसा
तो क्या मेन आपको क्या लगा, मतलब भारतीय जनता पार्टी में जब आप थे या डेवलपमेंट का नाम जो दिया जाता है या उसको छोड़ के कोई ऐसा मुद्दा होगा जिसकी वजह से आपने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की?
देखो देखो आ, आ, मैंने मैं जो बात है फिरका परस्ती की जैसे हिंदू मुस्लिम किया जाता है एक मतलब आ, ये आज से नहीं जब भी इलेक्शन होती है तो मतलब आ, देखो कभी हिंदू के जाएंगे तो बोलेंगे यार आपका मज़हब खतरे में हो गया है मुस्लिम के घर जाएंगे तो आप बोलेंगे आपका मज़हब खतरा है। ऐसा कुछ नहीं होता है कुछ खतरे में नहीं जाता है क्योंकि इलेक्शन में ये एक ट्रेंड है चंद लोगों का मैं नहीं बोलता हूँ चंद लोगों का है जो ये काम करते हैं सारे लोग नहीं करते हैं जो आम आवाम जनता नहीं करती है कुछ चंद लोग ये का, काम करते हैं अपने वोटों के लिए और अपने पैसों के लिए और ऐसा कुछ नहीं है।
तो आपका क्या लाहे अमल होगा अगर आपने अब कांग्रेस ज्वाइन की तो आगे की क्या प्लानिंग रहेगी?
आगे की प्लानिंग यही है कि मुश्ताक साहब जीत के अपना मार्केट में आएंगे और हम हमें पहले इनकी सपोर्ट करनी है फिर ये हमारी सपोर्ट करेंगे पूरी अवाम जनता की सपोर्ट करेंगे।
अगर अब अ, सवाल पूछूं मैं ये जो Marmat के हिसाब से, तो इसका क्या कहना है, इस पर क्या कहोगे आप कि जिस तरह से अ, भारतीय जनता पार्टी के दौर में क्या तरक्की हुई या कांग्रेस के दौर में क्या तरक्की हुई, किस पार्टी ने ज़्यादा डेवलपमेंट की है यहाँ पर?
हाँ जी जी। देखो डेवलपमेंट की बात करें तो किसी भी पार्टी में यहाँ आके कोई काम नहीं किया है ग्राउंड लेवल पे। किसी भी पार्टी ने यहाँ क्योंकि हमारे जो Marmat के लोग हैं ये बहुत ही बहुत ही पिछड़े हुए लोग हैं और अब इनको समझ आई है अगर ये इस चीज़ को फॉलो करेंगे या आगे बढ़ेंगे तो कुछ हो सकता है। कभी वो क्या बोलते हैं दरंगा सुध महादेव टनल कभी वहाँ से टनल कभी ये सब फ्रॉड है सब फ्रॉड है जो आ, क्या कि जब इलेक्शन आता है तो ये फ्रॉड पे फ्रॉड करे जाते हैं।
ये सवाल क्यों उठा उठ जाता है कि अगर अ, इस वक्त इलेक्शन का दौर है तो टनल याद आ गया, कॉलेज याद आ गया।
हाँ वही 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 सब ये सब इलेक्शन का ट्रेंड है अपना अपने वोट बटोरने का ट्रेंड है और कुछ नहीं।
तो कांग्रेस के दौर में ये टनल टनल की जो बात हो रही है तो कांग्रेस के दौर में सैंक्शन हुआ था, फिलहाल तो अभी तक ये नहीं बन पाया और BJP भी नहीं कर पाई इसे।
ये तो देखो सुनो जो सर जो चीज़ देखो जो जो भी काम ग्राउंड लेवल पे हो रहे हैं ये तो वो कब के कब ये अभी ये कांग्रेस के टाइम में हो रहे हैं अभी BJP तो अभी आई BJP हमारे इधर आई चलो ठीक है BJP तो अभी मार्केट में आई पहले तो कांग्रेस ही थी तो कांग्रेस वाले ही काम करते थे जो भी जो भी चीज़ देखो देखो गुलाम नबी आज़ाद साहब ने आ, आ, हमने हम लोगों ने ही उनको हराया हम लोगों ने उनको हराया क्योंकि वो हमारी गलती थी। हमने कांग्रेस BJP इसका मज़हब खतरे में उसका मज़हब खतरे में ऐसा कुछ नहीं है। वो कैंडिडेट अच्छे थे अच्छे हैं और अच्छे रहेंगे और वो जो भी काम करते हैं वो पूरी अवाम के लिए, चाहे उनने जो भी किया, दो ढाई साल रहे, उन्हें बहुत अच्छे काम किए हमारे जे एंड के में। जे एंड के में नहीं किए बिला शक, अगर चलो ठीक है, जम्मू में फिर भी उन्होंने बहुत सारे काम अच्छे किए हैं।
तो Marmat हमेशा पिछड़ता रह गया।
Marmat हमेशा पीछे और ये पिछड़ा नहीं रहेगा। अब ये लोगों को समझ आनी चाहिए कि अभी जो है, अभी मुश्ताक साहब का सपोर्ट करो, हर बंदा सपोर्ट करो, चाहे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी है सपोर्ट करो और उनको ग्राउंड वाले ग्राउंड पे लाओ और ये आपकी सपोर्ट करेंगे और जब मर्जी दिन को रात को ये यहाँ बैठेंगे और ये आपकी सपोर्ट आवाम जनता की सपोर्ट करेंगे।
आज जब हम हम लोगों से पूछते हैं तो लोग एक सवाल खड़ा कर देते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के पास क्या लोकल कैंडिडेट नहीं था, तो इस पर क्या कहेंगे आपके उन्होंने फिर से वही कैंडिडेट जो है मैदान में लाए?
आ, मैं ये बताता हूँ कि देखो, भारतीय जनता पार्टी के पास कैंडिडेट सच में नहीं है। क्यों नहीं है? उसका कारण ये है कि जो उनके चमचे हैं, जो उनके चेले हैं, जो उनके वर्कर हैं, वो उस लायक हैं ही नहीं। वो सिर्फ और सिर्फ अपना पेट भरने के भरते हैं और बाकी अवाम जनता की उनको कोई भी फिक्र नहीं है कि उनको उनको ये इसीलिए उनके पास कैंडिडेट नहीं है, वजह यही है और कोई वजह नहीं हो सकती। क्योंकि
अगर भारतीय जनता पार्टी ने भी एक लोकल कैंडिडेट को मैदान में लाया होता तो उस पर क्या रद्द अमल रहेगा आपके, कि उस पर क्या कहना है कि फिर कैसा माहौल रहता है?
अगर वो भारतीय कैंडिडेट उसके अगर वो भारतीय कैंडिडेट यहाँ Marmat से लाते भी तो भारतीय कैंडिडेट उसके लायक ही नहीं है। क्योंकि क्यों लायक नहीं है? क्योंकि उनको उनको कभी लगा नहीं कि यहाँ का कैंडिडेट भी आगे जाएगा, क्योंकि वो चाहते नहीं है कि यहाँ का कोई जीते। वो वो चाहते नहीं है कि यहाँ हमारे Marmat Marmat की तरक्की हो, खलैनी की तरक्की हो, तो फिर वो कहाँ जाएंगे, वो लोग कहाँ जाएंगे?
तो आप इस बात के आप जामिन रहेंगे कि आइंदा आने वाले दौर में Marmat जो है जगमगाएगा?
मर बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। Marmat अब Marmat सुधर गया है और अगर कोई ऐसा किसी को लगता है कि अभी भी कोई शक शुबा, वो अपना शक अपने जहन से निकाल दे कि हमने कभी दूसरे कैंडिडेट को यहाँ आके खड़ा करना है और जिताना है, ऐसा कभी भी नहीं होगा। और
जैसा यहाँ के डेवलपमेंटल इंडेक्स है, आप इसमें कॉलेज की बात कर लीजिए या इसके अलावा हमारा मॉडल पुलिस स्टेशन है, पुलिस के पास जो गाड़ियाँ हैं उनमें भी जो है ऊपर से जो कवर होता है उनका जो जीप कवर होता है वो भी फटा हुआ है। अब पुलिस के पास कवर नहीं दे पा रहे हैं, तो इस पर क्या कहेंगे कि डेवलपमेंट इंडेक्स में हमारे पास कॉलेज टनल इलेक्शन तो दो इलेक्शन तो हो चुके हैं पिछले, तो ये टनल तब से अटका हुआ है, तो क्या लगता है टनल कब कंप्लीट?
बिल्कुल देखो देखो टनल की बात हो या क्या बोलते हैं चौकी की बात हो या कॉलेज की बात हो, ये जितनी भी बातें हैं ना, ये सब इलेक्शन है, बाकी कुछ नहीं है। मैंने पहले बताया कि जो भी है इलेक्शन है। उसके बाद देखो सुनो, Marmat में अपना ये अपना चनैनी चला जाओ, कितने चनैनी एरिया में कितने कॉलेज बने पीछे लाठी में, वो किसकी then है? किसकी then है? वो कांग्रेस की ही then है। और ये आज बोलते हैं नहीं जी उधर हम ये जब क्या बोलते हैं वो पूरे इतने कॉलेज आए, न्यू कॉलेज इतने आए, तो आ, ये बोलते हैं कि नहीं जी ये हमने दिए। कहाँ से दिए आपने? क्या घर से ला के दिए? ये जो जितने भी कॉलेज आए हैं ये और ये कांग्रेस की देन थी और then है, और ये इन्होंने उसको आगे चलाया क्योंकि इन एट प्रेजेंट इनकी हुकूमत है।
एक बात तो ये आवाम जो है मान रही है कि कांग्रेस पार्टी की जब से पहली बार लोकल उम्मीदवार को नुमाइंदगी मिली है, जो आज तक शायद पूरी तारीख में Marmat की नहीं बल्कि हिंदुस्तान की तारीख में Marmat से ये दूसरी बार नुमाइंदगी है। पहली नुमाइंदगी डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो आज बड़े अहदे पर हैं, लेकिन फिर भी डेवलपमेंट जो है ये जो नारा जो है खोखला ही रह गया। बिजली पानी वगैरह यहाँ पे जिस एरिया में अभी मैं मौजूद हूँ यहाँ पर नेटवर्क की कमी है, या यहाँ पर ट्रांसफार्मर्स की कमी है, यहाँ पे बिजली की कमी है, यहाँ पर बिल्कुल इक्विपमेंट नहीं है, तो पानी की कमी है, जो मेन मेन चीज़ें जो बेसिक एमिनिटी होती हैं। अच्छा, रोड यहाँ पर नहीं है, इतने दूर दूर के गांव हैं तो रोडों का जाल नहीं बिछ पा रहा है। तो ये सब क्या कांग्रेस के दौर में पूरा हो जाएगा? आपको लगता है कि लोकल कैंडिडेट के आने से फ़र्क पड़ सकता है?
सर देखो, डॉक्टर जितेंद्र सिंह की बात की आपने, डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने क्या किया? वो तो खुद दिल्ली में बैठे हुए हैं, उन्होंने कुछ नहीं किया। रोड जो अपना हमारा ये टनल का जो अभी जो वही चल रहा है, वो तो उठा के क्या बोलते हैं अपने घर वाली साइड ले लिया उनने। बोलते ठीक है कोई बात नहीं, नीचे ऊपर क्या वो पीछे कौन सी जनता रह रही है, उससे क्या फ़र्क ही फ़र्क है।
कितना फ़र्क पड़ेगा उससे?
Marmat वाले और Marmat वालों को तो, Marmat खलैनी वालों को तो फ़र्क ही फ़र्क है। अगर इधर से आती तो पूरी आ, हमारे आ, पूरे Marmat के लोग काम करते हैं, हमारे Marmat के लोग रोज़ी रोटी कमाते, वो तो ख़त्म कर दिए, वो तो पूरा प्लान ही चेंज कर दिए इन्होंने। चाहे वो इसके लिए वोटों के लिए किया है मुझे नहीं पता, चाहे वोटों के लिए किया है किसके लिए किया है, मगर पेट के लिए किया है, वो उन्होंने ये चीज़ की है, वो उस उनको ये ये खमियाना भुगतना पड़ेगा। मैं पिछली बार भी जब जितेंद्र सिंह का ये अपना दूसरी बार इलेक्शन था तो मैंने बोला था कि यार उस टाइम भी मैंने बोला था कि ये क्या, क्या ये हमें आ, आ, कोई कैंडिडेट यहाँ का जिताना चाहिए, अच्छा कैंडिडेट कम है। उस टाइम भी अभी अभी भी मैं बोलता हूँ कि गुलाम नबी आज़ाद साहब लीडर हैं, लीडर हैं और वही लीडर रहेंगे, क्योंकि उनके उनके मुकाबले में लीडर ना कोई बनेगा हमारे जे एंड के में, ना कोई आएगा।
तो नाजरीन, आप देख रहे थे ये KEN की खास स्पेशल रिपोर्ट थी जिसमें डीडीसी इंतखाबात जो है सर पे हैं और Marmat में जो इलेक्शन होने जा रहा है वो सात तारीख सात दिसंबर को होने जा रहा है। इसके लिए क्या तैयारियां थी और कांग्रेस पार्टी में आज कई लोगों ने जो भारतीय जनता पार्टी में रह चुके थे उनसे कड़े और कड़े सवाल किए जा रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी में रहकर और कांग्रेस पार्टी में मतलब कुछ पार्टियों का फ़र्क है या नज़रिए का फ़र्क है या कौन सी ऐसी चीज़ें या डेवलपमेंट इंडेक्स Marmat को लेकर, क्योंकि Marmat में और Marmat और खलैनी को मिलाकर डीडीसी कॉन्स्टिट्यूंसी बनी है, तो इसमें क्या तरक्की का क्या है आगे यहाँ का लोकल कैंडिडेट अगर यहाँ पे आता है तो क्या ये तरक्की का जामिन बन सकता है? तो इनसे यही सवाल पूछे। आप देखते रहिए KEN News 20, DIL BAR IRSHAD, DODA।